दोस्तो ओम नमेशिवाय श्वागत है आप लोगों का हमारे इस यूटूब चनल सिवा अश्ट लोजी पर आकरे का फूल सोना चांदी से भी जादा कीमती है रोडपती भी बन जाएंगे करणपती दोस्तो यह पौधा जो आप हमारे वीडियो में देख रहे हैं इस पौधे इस पौधे के एक फूल को भागवान जी पर अगर चरहा दिया जाए और यदि अपनी मनोकामना मांगी जा तो यह मनोकामना पूरी हो जाती है रावर के बारे में तो आपने सुनाई होगा रावर हमेशा इस पौधे को अपने महल में रखता था भागवान भौलना जी की पूजा करते बक्त वो इसका एक फूल जरूर चरहाता था और अपनी मनोकामना भी उसने पूरी करवाली दोस्तों आपको बता दे कि यह पोधा इतना शक्तिसाली प्रभावशाली है कि किसी भी निर्धन को अमीर बना सकता है किसी भी गरीब को करणपती धनवान बना सकता है किसी भी ब्यक्त के जीवन में अगर धन के मार्ग बंद हो गए हैं उन मार्ग को खोल सकता है किसी भी ब्यक्त के जीवन में अगर उसके नौगर बिगड़े हैं तो उस ब्यक्त के प्रतिश्मर्पित कर सकते हैं किसी भी ब्यक्त के दुर्भाग को शौभाग में बदल सक इसलिए मदार का जो पौधा होता है किशी बिक्त के घर में उगता है तो समाज यही कहता है कि अब तुम्हारे घर पर धन आना शुरू हो जाएगा क्यूंकि खुद भागवान गरेश जी का आश्रिवाद मिलता है दोस्तों मदार का पौधा जब पुराना हो जाता है इसका जो फल होता है वो भागवान गरेश जी के आकरती ले लेते हैं इसलिए वास्तों ग्यान में बनस्पति सास्त्र में कहा गया कि मदार के पौधे पर भागवान गरेश जी वास करते हैं भारत के कई राजियों में इस पौधे को मदार का पौधा कहा जाता है कई राजियों म को धन देनाि आपको बता दे कि आयरवेदिक शाच्तर के हिसाब से ये पौधा उत्तम पौधा माना गया है कि दम पर ठीक कर सकता है इसी प्रकार से इसके तांतिरिक गुड़ों के बारे में बता दे ये पौधे के अंदर कई देवी देपताओं का वास होता है इस पौधे के जड़ का सही तरीके से इस्तिमाल कर रहे हैं तो गरीब दर्यदता परेशानी कर्ज को चुटकियों में खत्म कर सकता है आपके जीवन में धन आने के मार के शुरू हो सकते हैं जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते हैं दोश्तों जो इस बीड़ो में आपको जानकारी मिलने जा रही है वो आपके जीवन को बदल सकता है आपके घर के अंदर रोज लडाई जगड़ा कलेस होता है वो सब समाप्त हो जाएगा अगर आप इस पौधे का शही तरीके से साधना करते हैं तो इसके फूल की सही तरीके से पूजा करने पर आपके जीवन में आने के मारगे धन आने के मारगे खुल जाएंगे और अगर आप चाहते हैं कि कोई नया ब्यापार सुरू करने जा रहे हैं वो घोड़ी की तेज की रपतार से भी तेजी से दोड़ने लग जाए तो इस पौधे की सही तरीके से साधना कीजे इसमें भगवान गड़ेश जी बास करते हैं इसलिए सबसे पहले हम आपसे निवेदन करते हैं अभी तक आपने कमेंट वाक्स में जैसरी गड़ेश और ओम नमेशिवाय नहीं लिखा तो लिख दीजे क्योंकि अगर आपको भगवान गड़ेश जी का आशिरवाद मिल गया तो कभी भी कष्ट नहीं आएगा और आप भी जानते हैं कि भगवान भॉले नाथ ने किसी को आशिरवाद दे दिया तो इसके सामने काल भी अगर आजाए तो वह अपना राष्टा बदल लेता है इसलिए जैसरी गड़ेश और ओम नमेशिवाय लिखना मत भूलिएगा तो तुरंत लिख दीजेगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा दोस्तों इस पौधे में कई गुर है परन्तु एक गुर मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ इसमें तांत्रिक गुर के बारे में जानकारी देंगे इसके तांत्रिक गुर दो प्रकार के होते हैं एक इसके फूल का इस्तमाल किया जाता है दूसरी इसकी जर का इस्तमाल किया जाता है इसलिए इस वीडो को बिना भगाए अंतक देखेगा सबसे पहले इसकी जर की बात कर लेते हैं अगर आपके घर में लडाई जगड़ा होते हैं, कलेस होते हैं, परिवार में आपके लोगों में इतना मतभेद हो चुका है कि घर तूटने तक की नवबत आ गई है, तो एक बार समझे लिजे कि किसी परोशी ने या किसी दुश्मन ने आपके घर में कोई तंत्र बिद्या क इतना करने मातर से आपके घर की नकरात्मक शक्तियां खत्म हो जाएगी, जो कलेस हो रहा है, जो लडाई जगड़े हो रहे हैं, पत्पत्नी में, परिवार बालों में वो बंद हो जाएगा, और यकीन मानिए, इतना करने भर से आपके घर की शारी नकरात्मक शक्तियां खत में हो जाएगी दूसरा माना ये जाता है कि दोस्तों आपको ऐसा लग रहा है कि आप अपना नया व्यापार सुरू करने जा रहे हैं आप नया व्यापार में पैसा लगाने जा रहे हैं या आपका व्यापार ठप पड़ गया और आप चाहते हैं कि आपका व्यापार घोड़ तो उसको एकदम प्रोटेक्ट कर लेजे, सुरच्छित कर लेजे, अगल बगल इटे कुछ भी बना दीजे, ताकि उसमें कोई भी उसे कोई भी नश्ट ना कर पाए, और अगर घर के पास नहीं उगता या घर से कहीं दूर हो, तो किशी भी तरीके से आप लोग पीला गमला ले लीजेगा, उसमें एक पौधे को जर सहीत उखार करके बुद्धवार के दिन ले आएगा, शुबय के समय इस पौधे को ला करके अपने घर पर अच्छे से इस्थापित कर लेजे, और आप लोग लाकातार एक जारा बुद्धवार, ध्यान से सुनिएगा, एक जारा दीपक जलाईए, इस पौधे के पास रख दीजेगा, भगवान गरेजी का आश्रबाद आपको मिलना शुरू हो जाएगा, बहुत तेजी से आपके भाग में ब्रदी होनी शुरू हो जाएगी, जो आपकी आने वाली पीड़ी है, वो भी फाइदा उसको भी देगा, कोई अगर किसी को आश्रबाद मिल गया, तो वह ब्यक्ति मिट्टी को भी छूले तो सोना बन जाता है, तो दोस्तों अगर आपने बुद्धवार के दिन इसे लाकर अपने घर पे लगा लिया, तो बहुत लाब होगा, आपको कष्ट देखने को नहीं मिलेंगे, अब आपको ब शोंबार को चलाते हैं, तो भागवान भॉले नत की अपार कृपा बरसेगी, मदार का जो आकड़े का जो फूल है, ये भागवान श्यू को बहुत पसंद है, इसलिए आप किसी भी दिन, हलाकि शोंबार की दिन जरूर आप इसे चलाया करें, बहुत सो बोगा, आकड़े क जर, देखें दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, अगर आकड़े की जर को आप शोंबार या बुद्धवार के दिन, आप लीजे, आकड़े की जर को आप खोद कर, और इसे आप लाल कपड़े में लपेट करके, अपने धन की स्थान पर अगर रख दें, तो कहते हैं कि महालक जर को आप शोंबार या बुद्धवार के दिन, इसे आप लाल कपड़े में लपेट कर, अपने धन की स्थान पर रख दें, बहुत लाब होता है, आकड़े की जो पूश्प होता है, इसे अगर धन की स्थान पर रखने से धन दुगना तेजिय से लाब होता है, रोरपती भी बन जाते हैं, करोरपती, आकड़े का फूल बहुत ही सुब होता है, आकड़े का फूल अगर 108 मिल जाए, 108 फूल अगर आप प्रति सुम्बार को आप शिव जी को चुरहाएं, और अगले दिन उसे फूल को आप लाल कपड़े या फिर सफेद कपड़े में बांध कर दोस्तों ऐसा आगर आप एक ज्यारा सुम्बार करें तो कहते हैं कि जो निर्धन है वो धनबान बन जाता है, जो रोरपती है वो करोरपती बन जाता है, आपके घर में पैसों के कमी कभी नहीं होती है, श्वेम महादे वास करते हैं, श्वेम माता लक्ष्मी वास करते हैं और आपके घर में धन आने के सब राष्टे खुल जाते हैं तो आकड़े का फूल बहुती चमतकारिक और बहुती लाबकारी है इसे जरूर अपने घर पर लेकर आएं ये सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती चीज है तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा जैमालक्षमी